हेलो दोस्तो आज मैं आपके लिये लेकर आई हूँ टमाटर की एक स्पेशल रेसिपी तो आईए इस रेसिपी को बनाना सुरू करते हैं यहाँ पर मैंने पीन टमाटर लिये हैं अब इन्हें हम इस प्रकार काट लेंगे टमाटर काट लिये हैं और जो इसके अंदर का सौप्ट भाग है इसे हमें इस प्रकार निकाल देंगे टमाटर का सौप्ट भाग मैंने निकाल लिया है अब इन्हें हम चॉप कर देते हैं इस प्रकार महीन कर लेंगे हम इसमें दो अंडे डाल देंगे एक चमज मैदा एट कर देंगे थोड़ा चॉप किया हुआ प्यांज डाल देते हैं माटर का सॉप्ट भाग डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्वादा नुसार नमक आधा चमज धनिया पावडर नुसार मिर्च पावडर चमज जीरा पावडर मिक्स कर देते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मैंने तवा लिया है और इसमें ओयर डाल दिया है अब जो स्लाइसेज हमने टमाटर की काटी हुई थी इन्हें इसमें डाल देते हैं और हमने जो ये रैडी किया हुआ है इसे इसमें डाल देते हैं एक साइड पक चुके हैं अब इन्हें पलट के पका देंगे दूसरी साइड इस परकार ये बन चुके हैं और इस बात का ध्यान रखना है कि जब हम इन्हें बनाए तो तवा गरम होना चाहिए प्लीज दोस्तों मेरी चैनल को सस्क्राइब कीजिए और लाइक कीजिए थैंक यू